दोस्तों टीवी इंडश्टी के कलाकार अपनी सीरियलों में हर एक किरदार निभा कर दर्शकों का खूब मनोरंजन किया करते हैं जो दर्शकों को पेहत पसंद आता है और उनका वह किरदार दर्शकों के दिलों में अच्छी चाप छोड़ जाता है उनी सब किरदारों में से हमें टीवी पर एक और किरदार देखने को मिलता है वह किरदार होता है भगवान शिप का किरदार जिसे टीवी के कई सितारों निभाया और दर्शकों के फेबरेट बन गए जिसे दर्शक आज भी उतना ही पसंद करते हैं जितना की पहले किया करते लेकिन दोस्तों कि आपको यह पता है कि टीवी के भगवान शिप के एहम भूमिका निवाने वाले कौने आक्टर हैं जैंने दर्शक भी तौप फाइब एक्ट्रोस में से कौनसा एक्टर है दर्शकू का फेबरेट तो अगर आप भी रूब रूब होना चाहते हैं उन एक्ट्रोस से तुपने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंग तक नंबर पांच यशोधर राणा नंबर पांच पर जिस अभी नीता के बारे म हम बात करेंगे तो वे हैं अभी नीता यशोधर राणा फेमश टीवी एक्टर यशोधर राणा सीरियल ओम नवश्यवाय में भगवान शिप का किरदान निभाते नजर आये थे इसी शो में इनको खूब पॉपुलरिटी हासिल हुई थी इन्होंने अपने किरदार को शमर जै सिंग ने भगवान शिप का किरदान निभाया था ये शोधूर दर्शन पर काफ़ी पॉपलर हुआ शमर जै सिंग ने भगवान शिप का किरदार पहुत फूर्शूरती के साथ परदे पर पेश किया जिसके चलते दर्शकों ने इन्हें नमबर चार की पोजिशन नमबर तीन हिमाइशू ने सोनी चैनल के सीरियल नीली छतरी वाले शिवाय का किरदार निभाया था जो दर्शको को बहुत पसंद आया हिमाइशू सिप के किरदार में सच मुझके सिप नजर आये थे जिसके चलते दर्शको नहींने नमबर तीन की पोजिशन दी सहारा वन के पॉपुलर सीरियल गनेश लीला में शिप के किरदार में नजर आए थे मुकेश शोलंकी इन्हें भी इस सीरियल में खास पहचान मिली थी जिसके चलते ये आज टी बे इंड़िश्टी के चानिमाने भी नीता हैं इन्होंने इस किर्दार में अपनी तंदार अक्टिंग से चार चान लगा थे जिसके चलते दश्कों ने इन्हें पीतत पसंद किया इस इस लिष्ट में सबसे उपर नाम आता है मौहित रेणा का वोके देव महादेव में मौहित रेणा को कोई फ़ला कैसे बूल सकता है बता दे कि मोहिसों में वोके दे महादे में भवान शिप के किरदार से मशूर हुए हैं इनके इस किरदार ने लोगों के दिलों को चूलिया था जिसके चलते हैं नमबर एक की पोजिशन हासिल करते हैं और यही हैं दर्शुगों के फेवरिट शिप के किरदार निभाने वाले अभी नीता तो दोस्तों आप को इन कलाकारों में से कौन सबसे ज़्यादा शिप के किरदार में पशन्द आया था आप उस अभी नीता का नाम हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए और साथ ही टीबी चगज से जुड़ी और भी ऐसे इंटरस्टिंग और मसालेदार खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें